Hello everybody, welcome to Shreshth classes. So 10 minute की कंसेप्ट सीरीज में आप सभी का दिल से स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसके नोट्स साथ के साथ बना रहे हो। मैं हमेशा कहता हूं बिना लिखे पढ़ाई करना मतलब टाइम वेस्ट ही हो रहा है कहीं ना कहीं, तो लिख जरूर लेना जो आज के लेक्चर में मैं आपको देने वाला हूँ। आज का ये जो टॉपिक है, मैं आपको बता दूं, इस टॉपिक से 2014, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22 मतलब एग्जाम में क्वेश्चन आया है और ये ही पर्टिकुलर टॉपिक बहुत ज्यादा जरूरी है। वैसे तो ये चैप्टर बहुत बड़ा है, तो इस टॉपिक को थोड़ा सा समझ कर चलना और जो जो कंटेंट मैं आप लोगों को इस टॉपिक में दे रहा हूं उसके बाद मैं आपको एट लास्ट क्वेश्चंस भी सॉल्व कराऊंगा ताकि कॉन्फिडेंस आ जाए। और ये 10 मिनट की कंसेप्ट सीरीज का मतलब है कि इसकी स्लिप बना लेना एक, जो जो मेन मेन कंटेंट है सब लिख लेना और आंखों के आगे रखना, जैसे उसकी तस्वीर तुम अपने दिल में रखते हो, आज से इसकी भी रख लेना <laughs> क्योंकि चांसेस ज्यादा है, प्रोबेबिलिटी ज्यादा है कि आप लोगों के एग्जाम में आता है। तो भाई हमारा जो टॉपिक है आज का वो है इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स। इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स को जानने से पहले मैं दो तीन चीजें आप लोगों के साथ पहले डिस्कस कर देता हूं। सबसे पहले मैं ये मानकर चलता हूं कि आप लोगों को पता है कि स्ट्रेस क्या होता है। किसी भी मटेरियल पे जब आप लोग कोई भी फोर्स लगाते हो तो उस मटेरियल में इंटरनली एक प्रेशर जनरेट होता है और उसको हम लोग कहते हैं स्ट्रेस, ठीक है। और स्ट्रेस के आने की वजह से मटेरियल की लेंथ में, विड्थ में या ओरिएंटेशन में या किसी भी तरह की कॉन्फ़िगरेशन में चेंज होता है, तो वो चेंज इन द कॉन्फ़िगरेशन को हम लोग कहते हैं Strain. तो ये दो चीजें आप लोगों को पता है, स्ट्रेस क्या होता है और Strain क्या होता है। Strain का फॉर्मूला होता है change in orientation upon original orientation. अब ओरिएंटेशन में लेंथ, एरिया, शेप कुछ भी आ सकता है मटेरियल की। अब बात आती है यहां पर कि स्ट्रेस अपॉन Strain की रेशियो को हम लोग क्या नाम देते हैं। स्ट्रेस अपॉन Strain की रेशियो को हम लोग कहते हैं मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। ये जो इलास्टिक मॉडुलस होता है इसका प्रैक्टिकली मतलब क्या होता है? इलास्टिक मॉडुलस का प्रैक्टिकली मतलब एक ही होता है कि आपका जितना ज्यादा मटेरियल के अंदर मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी होता है उतना ज्यादा आपके मटेरियल की स्ट्रेंथ होती है। तो यहां एक बेसिक फिनोमिना आपको क्लियर होना चाहिए। अब मैं शुरू करूंगा, इलास्टिक मॉडुलस को हम लोग इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स के नाम से भी जान रहे हैं, वहीं से चीजें क्लियर करेंगे, ठीक है। अब सबसे पहले ये कर्व आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट बनता है। I am not going to discuss this particular curve in this session, तो वो आप खुद से कर लीजिएगा। ऑल्दो मैं लंबा सेशन जब आप लोगों का लूंगा जो 7 बजे होता है उसमें ये सब डिस्कस करूंगा। अब मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी में हुक्स लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, सबको पता होना चाहिए, मैं वो डिस्कस नहीं कर रहा अभी। आपको ये याद करना है कि आपका कास्ट आयरन का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी स्टील का आधा होता है और एल्यूमिनियम का मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी स्टील का लगभग दो तिहाई और मतलब तिहाई हिस्सा होता है। तो दोनों के बीच का रिलेशन मैं क्या बना सकता हूं, two times of E cast iron is equals to three times of E modulus. तो दोनों का रेशियो आपको याद होना चाहिए कि कास्ट आयरन का इलास्टिक मॉडुलस अपॉन एल्यूमिनियम का इलास्टिक मॉडुलस थ्री बाई टू की रेशियो शो करता है। यानी आपका कास्ट आयरन का इलास्टिक मॉडुलस एल्यूमिनियम के इलास्टिक मॉडुलस का 1.5 टाइम्स होता है। तो आपके एग्जाम में इस तरीके से घुमा के क्वेश्चन पूछता है। अब बात आती है यहाँ पर मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी की कुछ बातें कि आपके मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी के रिगार्डिंग क्या क्या मेन पॉइंट बन सकता है। सबसे पहले अगर आप किसी भी मटेरियल में कार्बन कंटेंट बढ़ाते हो, SSC JE 2022 का, 20 का क्वेश्चन है, किसी भी मटेरियल में कार्बन कंटेंट अगर बढ़ाते हैं तो उस मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ जाती है, वो मटेरियल की हार्डनेस भी बढ़ जाती है, लेकिन वो मटेरियल की डक्टिलिटी कम हो जाती है, यानी वो मटेरियल खिंचाव शो नहीं कर पाता, फिर जल्दी से टूट जाता है, अकड़ आ जाती है उसमें। ठीक है, और कैसे याद करना है भाई, रावण बहुत काला था, मतलब राम जी भी काले थे, वो सांवले थे, रावण ज्यादा काला था, डरावना था, और कार्बन से निकलकर आता है कालापन, कार्बन से काला होता है, तो जो काला हो जाता है ना वो हार्ड हो जाता है, ऐसे हो जाता है एकदम, तो झुक नहीं पाता, टूट जल्दी जाता है। राम जी कहाँ टूटे, इतने साल वनवास बिताना पड़ा, सीता से अलग होना पड़ा, दुनिया भर के कष्ट सहने पड़े, लेकिन टूटे नहीं। जिंदगी का सार दिखाया राम ने हमें। रावण टूट गया, मरी गया, टूट गया। तो आप मेरी बात को समझे, ऐसे याद करो यार। खैर मैं कहानी बोल रहा था और कुछ नहीं है। <laughs> आगे चलते हैं फिलहाल। इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स, तीन तरह के इलास्टिक कांस्टेंट होते हैं, एक होता है लीनियर, एक होता है वॉल्यूमेट्रिक और एक होता है आपका शीयर। तो मैं ये मानकर चलता हूं जब आप लेंथ के अलोंग कोई स्ट्रेस देते हैं, जिसको हम लोग लीनियर इलास्टिक मॉडुलस के नाम से भी जानते हैं, वो यंग्स मॉडुलस कैटेगरी में आता है। ये लेंथ के अलोंग सारी बातें करता है। जब मैं वॉल्यूम के अलोंग सारी बातें करता हूं तो उसको मैं बल्क मॉडुलस के नाम से जानता हूं, volumetric stress upon volumetric strain, तो वॉल्यूम के क्राइटेरिया के तहत। और जब मैं टेंजेंशियल शेप की या टेंजेंशियल स्ट्रेस की बात करता हूं, यानी सरफेस के प्लेन आप कोई भी स्ट्रेस लगाते हो तो उसकी शेप में चेंज आता है, तो वो शियर स्ट्रेस की कैटेगरी में आता है और उसको मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी कहते हैं। यहां पर हम मेरे भाई ई, जी और के से इन लोगों को डिनोट कर रहे हैं। ठीक है, आगे की इंपॉर्टेंट बात आती है Poisson ratio. Poisson ratio is very important because आपके एसएससी एग्जाम में पांच छह बार पूछ लिया पिछले पांच छह सालों में, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पॉइजन रेशियो क्या है? Lateral strain upon longitudinal strain. मैं आपको बता दूं, पॉइजन एक बंदे का नाम था, बहुत छोटी उम्र में उसने यह बताया था। क्या बताया? किसी भी पेन को अगर आप खींचते हो तो उसके खींचने पर लेंथ बढ़ती है और जो उसका ये मोटाई है ये कम होती रहती है। च्युइंगम हम सबने खींची है बचपन में और च्युइंगम खींचने पर वो पतली होती रहती है, तो लेंथ तो बढ़ रही है, विड्थ कम हो रही है। इन दोनों के स्ट्रेन की रेशियो को हम कहते हैं पॉइजन रेशियो। याद रखेंगे, lateral strain upon longitudinal strain. Range कितनी होती है, इंपॉर्टेंट है।
जीरो से जीरो पॉइंट फाइव तक इसकी रेंज रखते हैं। आपके जेई का क्वेश्चन है ये। पॉइजन रेशियो की वैल्यू याद होनी चाहिए सारी। जीरो होती है आपकी आ, कोक के लिए और उसके बाद पॉइंट फाइव होती है आपकी रबर के लिए। परफेक्टली प्लास्टिक बॉडी के लिए पॉइंट फाइव होती है। दो वैल्यू इंपॉर्टेंट है, उसके बाद की बातें आगे कर रहा हूं अभी। अगर मैं यहां पर बात करता हूं आपके माइल्ड स्टील की तो पॉइंट टू सेवन से पॉइंट थ्री के बीच में रेंज होती है, जनरली आप याद कर सकते हो पॉइंट एट। लेकिन अगर बात करता हूं स्टेनलेस स्टील की, अगर स्टेनलेस स्टील की बात करता हूं तो उसकी वैल्यू पॉइंट थ्री या पॉइंट थ्री वन तक लाई कर जाती है। ये वैल्यूज आपको याद करनी है, मतलब आपके एग्जाम के लिए सारी इंपॉर्टेंट बनती ही हैं। उसके बाद अगर एल्यूमिनियम की बात करूं तो कितनी आती है? एल्यूमिनियम के लिए पॉइजन रेशियो आप लोगों का पॉइंट थ्री थ्री लाई करता है। फिर कंक्रीट की ऑलरेडी यहां पर हम लोगों ने लिखी हुई है, पॉइंट वन से पॉइंट टू के बीच में कंक्रीट की लाई करती है। और अगर कास्ट आयरन की ही बात कर लेता हूं तो कास्ट आयरन के लिए आपकी पॉइजन रेशियो पॉइंट टू से पॉइंट थ्री के बीच में लाई करती है। ये सारी पॉइजन रेशियो आपको याद करनी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। एक नोट करके लिखा है, डक्टाइल मटेरियल के लिए पॉइजन रेशियो ज्यादा होती है क्योंकि वो लंबाई ज्यादा शो कर सकता है, बस यही क्लियर है। चलो अब मेजर चीज जहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा हद तक आप लोगों से पूछे गए हैं वो है आप लोगों का ई जी के और म्यू, यानी elastic modulus, rigidity modulus, bulk modulus और पॉइजन रेशियो के बीच का रिलेशन। मतलब स्टार लगा लो, पता नहीं क्या इतना प्यार है हर एग्जाम को, इसमें से क्वेश्चन आता ही है। तो सबसे पहले तो E is equal to three K of one minus two mu, nine K G by three K plus G, three K minus two G by six K plus two G और two G of one minus mu. चार रिलेशन बहुत जरूरी है, मतलब इसमें कोई ट्रिक नहीं है, कोई कुछ नहीं है, चार बार पढ़ना पड़ेगा, लेकिन ये बिल्कुल कंफर्म है कि ये आने के चांस है, बहुत जरूरी बनता है। इलास्टिक कांस्टेंट के लिए क्वेश्चन तीन चार बार आया है, मैंने इसके रिगार्डिंग ट्रिक भी बता रखी है कि याद कैसे करना है। आप लोगों को मैं ट्रिक के रिगार्डिंग टेलीग्राम ग्रुप पे भेज दूंगा, आप वहां से देख लेना कि इसकी ट्रिक क्या है और कॉपी में नोट कर लेना। एक मिनट में अगर आपका एक नंबर का क्वेश्चन सॉल्व होता है तो उससे बढ़िया कुछ नहीं होता। तो इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स याद रखने हैं, कैसे याद रखने हैं वो मैं ट्रिक भेज दूंगा, फिर कभी नहीं भूलोगे आप लोग। होमोजीनियस मटेरियल के लिए दो होते हैं, ऑर्थोट्रॉपिक के लिए नौ होते हैं और एनाइसोट्रॉपिक के लिए इक्कीस होते हैं। इलास्टिक कॉन्स्टेंट्स की ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए टिप्स पे, बहुत ही ज्यादा जरूरी बनता है, ठीक है। चलो फिलहाल क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं कुछ। आगे आपको बोला गया within the elastic limit modulus of elasticity का रेशियो क्या होता है? स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन होता है, मुझे भी पता है, option number D is the correct answer. ये बहुत पुराना नहीं है, हाल ही की बात कर रहा हूँ, ठीक है, SSC JE previous year. Poisson ratio की वैल्यू कितने से कितने तक लाई करती है कंक्रीट के लिए? हमने अभी पढ़ा पॉइंट वन टू पॉइंट टू के लिए कंक्रीट के लिए वैल्यू लाई कर रही है। देख लेते हैं एक बार, ठीक है, आगे चलते हैं फिलहाल। अभी बोल रहा है for the material having elastic modulus elasticity E E and modulus of rigidity N, तो मुझे बोला गया E is equals to two N है, तो बल्क मॉडुलस क्या होगा? मुझे एक रिलेशन पता है E इज इक्वल्स टू में nine K G by three K plus G, तो मैंने क्या करा, ई की जगह टू जी पुट कर दिया, एन इन्होंने जी की जगह एन लिखा है, हम जी लिख लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, एन और जी बराबर है ना, तो मैंने टू जी लिखा nine K G upon three K plus G. Now I can solve it. Obviously when you will be going to solve it, six K plus two G is equals to में नाइन के, यानी two G is equals to में थ्री के। तो मुझे पता है अभी जी की जगह लिख सकता हूँ ई बाई टू, एक ही बात है, तो के की वैल्यू आ जाएगी ई बाई थ्री। सॉल्व कर लेना, इतना आता है। Option number D is the correct answer. अभी बोल रहा है बल्क मॉडुलस और यंग मॉडुलस और पॉइजन रेशियो का रिलेशन क्या है। हमें एक और रिलेशन पता है, ए इज इक्वल्स टू में three K of one minus two mu. अब म्यू जो है वो वन बाई एम है लिखा है, तो मैं सॉल्व कर लूंगा ए इज इक्वल्स टू में three K of one minus two by M, तो सॉल्व कर लोगे, अब तो बच्चों वाली बातें हैं ये सब, यानी M E by M minus में टू इंटू में थ्री इज इक्वल्स टू में के आर है, तो option number A is the correct answer of this question. Next कह रहा है पॉइजन रेशियो रबर का, रबर तो परफेक्टली प्लास्टिक हो गया ना, 0.5 के आसपास लाई कर रहा था। Option number C correct answer है। सारी वैल्यूज याद होनी चाहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस है। शियर स्ट्रेस जो कि एक टेंजेंशियल स्ट्रेस होता है, shear modulus, shearing stress upon shearing strain, ये फॉर्मूला होता है यार इसका ये तो। फॉर आइसोट्रॉपिक होमोजीनियस मटेरियल के लिए नंबर ऑफ इलास्टिक कांस्टेंट दो थे, आपने पढ़ा होगा दो नौ और इक्कीस, तो इनमें से तो कोई भी नहीं है। Option number D correct answer है। पॉइजन रेशियो क्या होता है? पॉइजन रेशियो होता है lateral strain to the longitudinal strain. Lateral strain को हम लोग ट्रांसवर्स के नाम से जानते हैं, लॉन्गिट्यूडनल को एक्सियल के नाम से जानते हैं। तो इसमें से कोई भी नहीं मैच कर रहा फिलहाल, तो option number D is the correct answer of this question. तो नोट्स जरूर बना लेना जो जो मैंने इंपॉर्टेंट कंटेंट आपको यहाँ पर दिया है। बाकी सात बजे मिलना, सात बजे लॉन्ग सेशन होता है आपका इंपॉर्टेंट सीरीज के तहत। और टेलीग्राम से जुड़ जाना, टेलीग्राम पे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जुड़ जाना, नहीं तो ये मेरा नंबर है nine five six zero nine six nine six four zero, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत हेल्प मिलेगी। ठीक है, बाय।